नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का मैं अपने इस चैनल पे स्वागत करता हूं। इस वीडियो को बनाने का जो मेरा मेन पर्पस है कि बीपीएससी सेकेंड पेपर जीएस में जो Indian Polity एंड बिहार के पॉलिटी का जो क्वेश्चन का जो जो पैटर्न है, फिर उसका जो सिलेबस है, फिर इस Indian Polity या बिहार के पॉलिटी के सेक्शन को कवर करने के लिए कौन सा बुक पर है, कौन सा और रिसोर्स का हम यूज करें, कैसे आंसर राइटिंग करें, कैसे करंट अफेयर्स के चीज़ों को इसके आंसर में शामिल करें, इन सारे चीज़ों का हम इसमें बारी बारी से डिस्कस करेंगे। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ कि इस Indian Polity के सेक्शन में मैं आपकी क्या मदद कर सकता हूँ, मेरी क्यों कितनी वीडियो आएगी, कैसे मैं इसमें मेंस आंसर आप लोग को कराऊंगा, उन सारे चीज़ों का इसमें हम बारी बारी से डिस्कस करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले एक दो बात आपसे शेयर करना है कि देखिए, अभी आपको पता है कि सिक्सटी सेवन्थ बीपीएससी पीटी का कोई निश्चित डेट नहीं है, कब होगा नहीं होगा, अभी आयोग की तरफ से कोई ऐसा सूचना अभी तक नहीं आएगा आया है। तो जब तक आयोग की तरफ से कोई सूचना नहीं आ जाती है तो इस बचे हुए समय में आपको मेंस की तैयारी करनी चाहिए। मेंस भी पढ़िए, आप पीटी भी पढ़िए, क्योंकि हो सकता है इस बार ऐसा कि मेंस में आपको बहुत कम समय मिले, पीटी लेके दो तीन महीने के अंदर आपसे मेंस का एग्जाम ले सकते हैं, ऐसा संभावना बन सकता है। इसलिए अगर अभी आप मेंस का तैयारी कर लेंगे जीएस का या ऑप्शनल लेवल पे, तो आप उस समय फ़ायदे में रहेंगे। इसलिए समय मत गवाइए, मतलब कि अपने आप को निराश मत होइए, इस समय का यूज कीजिए, क्योंकि पढ़ा हुआ चीज़ कभी बर्बाद नहीं होता। इसलिए अभी आप पढ़िए, ठीक ना, पीटी पढ़िए, मेंस पढ़िए, और मेरा वीडियो पीटी और मेंस दोनों आ रहा है, उसको आप फॉलो कीजिए, आपको काफ़ी हेल्प हेल्प होगा। दूसरा बात कि आपको पता है कि आठ मई को जब पीटी एग्जाम बीपीएससी लिया था, उसके बाद हम जीएस जो मेंस का जो फर्स्ट पेपर जिसमें हिस्ट्री का सेक्शन आता है, हिस्ट्री के सेक्शन में पूरा मैं कंप्लीट पढ़ा दिया हूँ। एक टॉपिक छोटा जिसमें कि गांधी, टैगोर और जवाहरलाल नेहरू का जो थॉट या जो विचारधारा है वो नहीं पढ़ाया है, वो भी एक या दो वीडियो में पूरा कंप्लीट कर दूंगा। तो जितना वीडियो मैं पच्चीस छब्बीस बना दिया हूँ, जो भी मेंबर नए हैं या जो वीडियो को नहीं देखें उसको जाके देखिए, उसका नोट्स बनाइए, उसका आंसर राइटिंग कीजिए और आंसर राइटिंग करने के लिए हमारे पास जुड़िए। बहुत सारे ने आंसर राइटिंग किया, उनको काफ़ी अच्छा फ़ायदा भी हुआ है। इसलिए आंसर राइटिंग करना बहुत ज़रूरी है, खास करके जिनका ऑडिटर का एग्ज़ाम है मेंस का, जिनका C D P O mains जिनको देना है, इन या सिक्सटी सेवन या सिक्सटी जिनको भी मेंस देना है, क्योंकि देखिए बिना मेंस में अच्छा आंसर लिखे आपका सिलेक्शन नहीं होने वाला है। इसलिए मेरा आप लोग से रिक्वेस्ट है कि नीचे दिए गए नंबर पे जिनको भी मेंस आंसर राइटिंग करना हो, चाहे ऑप्शनल करना हो, जीएस करना हो, वो हम फिर नंबर पे कांटेक्ट करें। उनका मैं अलग से जो है ना मेंस का आंसर राइटिंग प्रोग्राम में शुरू करूँगा, ठीक ना। अब आइए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं, जो कि मेरा वीडियो बनाने का मेन पर्पस था। आपको सामने दिख रहा होगा कि पेज में, कि स्क्रीन पे, कि indian polity का क्या-क्या सिलेबस है, क्या-क्या, अ, इसमें मेनली क्या सिलेबस है, ठीक ना। देखिए, अगर आप, अ, पिछले 10 या 15 वर्षों के पॉलिटी के क्वेश्चन को देखिएगा, इसमें आपको लगभग पता चलेगा कि 8 या 10 ऐसा इंपॉर्टेंट टॉपिक है जहां से बीपीएससी अल्टरनेट हर एक साल जो है ना कुछ ना कुछ उसी से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। इसलिए आप सामने देखिए, वहां आपको दिख रहा होगा पहला जो टॉपिक जो indian polity में आपको करना चाहिए वो है प्रस्तावना या प्रियम्बल, ठीक ना। और प्रस्तावना या प्रियम्बल पूछता क्या है, पहला इसमें पहले क्वेश्चन पूछता था कि इसका नेचर क्या है, इसका स्वरूप या इसकी प्रकृति क्या है, आखिर प्रस्तावना का क्या इंपॉर्टेंस है, ठीक ना, क्या प्रस्तावना हमारे संविधान का पार्ट है या नहीं, ये क्वेश्चन पूछ सकता है। 64 में क्वेश्चन पूछा था कि समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और लोकतांत्रिक गणराज्य ये क्या है, इसका मतलब क्या है, और इनके बारे में हमारे संविधान के किस किस आर्टिकल में प्रावधान है। तो प्रस्तावना से क्वेश्चन काफ़ी अब डायनेमिक पूछा जा रहा है, इसलिए आपको प्रेम्बल के जितने भी मेन टर्म हैं, जैसे कि with the people of India है या सोशल, अ, समाजवादी है, सेकुलर है या रिपब्लिक है, इनके, इस, इनके टर्म का क्या मतलब है और इनके बारे में हमारे संविधान में क्या-क्या प्रावधान दिया गया, इनको काफ़ी अच्छे से पढ़िए। तो प्रस्तावना टॉपिक आप छोड़ेंगे नहीं, इसको अच्छे से करके ही जाएंगे। हालांकि जब मैं वीडियो बनाऊंगा, जब मेंस का मैं वीडियो कल परसों जब शुरू होगा, तो वहाँ मैं इन सारे चीज़ों को आपके साथ बारी बारी से हम डिस्कस करेंगे। लेकिन अगर आपको अपने से अगर पढ़ना हो तो आप प्रस्तावना के टॉपिक को बेहतर ढंग से करेंगे। दूसरा जो इसमें आपको सामने स्क्रीन पे दिख रहा होगा, इसमें है फंडामेंटल राइट, मौलिक अधिकार। तो मौलिक अधिकार में क्वेश्चन क्या पूछता है, ये क्या होता है, हमारे संविधान में कितने तरह के फंडामेंटल राइट का बारे में दिया गया है, और ख़ास करके आर्टिकल 19 और आर्टिकल 21 के में क्या लेटेस्ट इसमें डेवलपमेंट हुआ है सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के द्वारा, वो एग्जाम में पूछता है। 56 से 59 में यही क्वेश्चन पूछ चुका है। एक क्वेश्चन और पूछा शायद 65 में कि हमारे संविधान में जो मौलिक अधिकार, जो फंडामेंटल राइट है, इसमें कौन-कौन तरह के प्रतिबंध या रिस्ट्रिक्शन लगाए गए हैं, ठीक ना। तो आप उसको पढ़ना, मतलब फंडामेंटल राइट को आपको काफ़ी अच्छे से डेप्थ से पढ़ना पड़ेगा। दूसरा, तीसरा टॉपिक अगर आपको पढ़ना है तो इसमें डीपीएसपी। डीपीएसपी क्या है, इसमें कितने तरह के आर्टिकल्स हैं, क्या-क्या प्रावधान है, और ख़ास करके 1950 या आज़ादी के बाद हमारे देश की केंद्र सरकार या बिहार सरकार डीपीएसपी के प्रावधान को रियल में लागू करने के लिए क्या-क्या उपाय किए हैं, कौन-कौन सा स्कीम, कौन-कौन सा कार्यक्रम लॉन्च किया है या कौन-कौन सा कानून या विधि बनाया है, उसके बारे में क्वेश्चन बीपीएससी हर एक अल्टरनेट ईयर क्या कर रहा है, पूछ रहा है। उसके बाद आप इसमें फंडामेंटल ड्यूटी देख लें, एक बार पूछा है उसका जितना ही प्रावधान है उसका पढ़ लेंगे, ठीक ना। उसके बाद जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके इसमें आता है जो एग्जीक्यूटिव का जो पार्ट है, कार्यपालिका को आपको सामने दिख रहा होगा, कार्यपालिका में क्वेश्चन बीपीएससी तीन जगह से पूछ रहा है बार बार। पहला राष्ट्रपति, प्रेसिडेंट, ठीक ना, राष्ट्रपति का क्या फंक्शन है, राष्ट्रपति का क्या पावर है, इसका कैसे इलेक्शन होता है। खास करके अभी जो राष्ट्रपति का जो इलेक्शन हुआ है इसमें आपसे पूछ सकता है कि इस बार का जो राष्ट्रपति का जो इलेक्शन हुआ है किस तरह से यूनिक है, कैसे अद्वितीय है। तो मैं पेपर कटिंग जब मैं अपने टेलीग्राम ग्रुप में चैनल में डालता हूँ तो वहाँ, वहाँ बता देता हूँ कि देखिए ये क्वेश्चन यहाँ से पूछ सकता है, और बाकायदा जो भी मेरे उस पेपर कटिंग का, अ, पढ़ते होंगे उसमें मैं लिख देता हूँ कि देखिए इससे ये क्वेश्चन बनेगा। तो मैं जितना भी पेपर कटिंग सेंड किया हूँ अपने टेलीग्राम चैनल पे, अगर आप उतना भी आंसर लिख लेंगे ना इस बार के राष्ट्रपति चुनाव से रिलेटेड, तो आपका क्वेश्चन नहीं छूटेगा। तो राष्ट्रपति का क्या काम है, कैसे इलेक्शन होता है और इस बार का इलेक्शन कैसे बाकी इलेक्शन से अलग है, ये आपसे क्वेश्चन इस बार पूछ सकता है। दूसरा, राज्यपाल या गवर्नर का क्या पावर है, क्यों राज्यपाल का पद हमारे indian polity में हमेशा विवाद का इशू रहता है और खास करके बिहार में राज्यपाल का पद क्या विवाद है, उसके साथ क्या इशू है, ये आप अच्छे से क्या करेंगे, कर लेंगे। तीसरा, आप प्रधानमंत्री या प्राइम मिनिस्टर का क्या पावर है, या खास करके जो जब से नरेंद्र मोदी जी पीएम बने हैं तब से लेके अब तक जो आठ, जो इनका आठ साल या नौ साल जो हो चुका है लगभग, इनमें इनकी क्या उपलब्धियां रही, इनको देख लीजिए। और सीएम मुख्यमंत्री का क्या पावर है, क्या कार्य है। उसके बाद, अ, नीतीश कुमार जी जब से मुख्यमंत्री बने हैं इनका क्या उपलब्धि है, एक बार क्वेश्चन देखिएगा, बीपीएससी पूछ चुका है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का क्या उपलब्धि रहा, तो आप इसको भी अच्छे से कर लीजिएगा। ये चार जो है ना आपको कम से कम राष्ट्रपति, गवर्नर, मुख्य प्राइम मिनिस्टर और आपको, अ, सीएम का करके जाना चाहिए। उसके बाद जो सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट आपको बल-, बचता है इसमें विधायिका में, लेजिस्लेटिव में, देखिए इसमें मेनली आपका पार्लियामेंट, संसद, संसद का क्या फंक्शन है, क्या कार्य है, क्योंकि इस बार जो 66 में पूछ चुका है, इसके पहले भी संसद क्या संप्रभु है या संसद के बनाए कानून को न्यायपालिका कहाँ तक अवैध घोषित करती, क्यों करती है, तो आप पार्लियामेंट के हर एक चीज़ों को अच्छे से करेंगे। उसके बाद जो राज्य विधानमंडल है, स्टेट लेजिस्लेटिव जो है, उसमें जिस खास करके जो विधान परिषद है, ठीक ना, उसका कैसे उसका इलेक्शन होता है, उसमें मेंबर कहाँ कहाँ से आते हैं, ये सब आप उसको अच्छे से क्या कर लेंगे, देख लेंगे। और लोकसभा और राज्यसभा का क्या पावर है, दोनों में तुलना कर लीजिए। या अभी वर्तमान में संसद जो भी देखते होंगे कि हमारे देश में जो जब भी संसद का जब कोई सेशन चलता है, हमेशा शोरगुल के में ही हमेशा होता है, तो आखिर ऐसा क्यों हो रहा है, आखिर संसद के कार्य प्रणाली को सुधारने के लिए क्या-क्या उपाय होने चाहिए, ये सब क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। और मैं पेपर कटिंग में ये सारा चीज़ में क्वेश्चन बना के देता हूँ, आप उसको फॉलो करेंगे तो आपको काफ़ी हो जा फायदा होगा, ठीक ना।
उसके बाद जो है ना अगला है न्यायपालिका टॉपिक, ठीक ना, बहुत ही इंपॉर्टेंट आपको सामने दिख रहा होगा। देखिए न्यायपालिका में तीन चार टॉपिक बार बार पूछता है। पहला बेसिक स्ट्रक्चर, जो हमारा आपको पता है केशवानंद भारती विवाद जो उन्नीस सौ तिहत्तर में हुआ था, उसके बाद जो सुप्रीम कोर्ट ने जो आधारभूत ढांचा या बेसिक स्ट्रक्चर का जो कॉन्सेप्ट दिया वो क्या है, कितना भी लेटेस्ट डेवलपमेंट हुआ वो पूछता है। उसके बाद जो आपका न्यायिक समीक्षा क्या है, ये कैसे बेसिक स्ट्रक्चर से जुड़ा हुआ है, ठीक ना, न्यायिक सक्रियता को अपन बीपीएससी हर एक अल्टरनेट ईयर में पूछ रहा है, ठीक ना। तो आप इस तीन टॉपिक को आप नहीं छोड़ेंगे, करके ही जाएंगे। और सबसे बड़ी बात क्या है, लेटेस्ट जो जितना डेवलपमेंट इस टॉपिक से हुआ है उसको आप जरूर एग्जाम्पल में डालेंगे। जो भी लेटेस्ट, जैसे कि अगर आप देखे होंगे कि 99 जो संविधान संशोधन हमारे देश का था उसको सुप्रीम कोर्ट ने अवैध घोषित कर दिया था। ये कह-, कहा जाता है कहीं ना कहीं एक न्यायिक सक्रियता का जो एग्जाम्पल है। तो आप इस तीन टॉपिक को खास करके पहला जो है बेसिक स्ट्रक्चर, न्यायिक समीक्षा और न्यायिक सक्रियता, इसको तो आप छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आएगा और आप इसको अगर अच्छे से लिखेंगे तो आपको नंबर काफ़ी क्या मिलेगा, अच्छा मिलेगा। उसके बाद आपको सेंट्रल स्टेट रिलेशन पढ़ना चाहिए, केंद्र राज्य संबंध हर एक साल पूछता है। इसका आपको सामने दिख रहा होगा इसका क्या प्रावधान है, खास करके सहकारी संघवाद क्या है, अभी लेटेस्ट में बिहार और केंद्र सरकार के बीच क्या विवाद के बिंदु है या अदर स्टेट के साथ क्या विवाद के बिंदु है, नीति आयोग या वित्त आयोग जो आपका है क्यों कैसे ये जो है ना हमारे देश में संघवाद को बढ़ाने या फेडरल सिस्टम को आगे करने में मदद कर रहा है, ये सब चीज़ आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक ना। और लेटेस्ट जितना भी इसमें डेवलपमेंट हो, अभी आप सुने होंगे आज ही जो नीति आयोग का बैठक था जिसमें कि हमारे राज्य के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भाग नहीं लिया है, आखिर क्यों नहीं लिया है, कुछ ना कुछ वजह होगा, तो आप ऐसी चीज़ों को इसमें शामिल करेंगे, ठीक ना। उसके बाद अगला जो लोकल गवर्नमेंट, बीपीएससी यहाँ से भी अल्टरनेट क्वेश्चन पूछता है। इसमें खास करके जो सेवेंटी थर्ड जो संविधान संशोधन का क्या मेन फीचर्स है, क्या विशेषता है, और अभी तक जो पिछले 25-30 वर्षों में लोकल गवर्नमेंट या पंचायती व्यवस्था कहाँ तक सक्सेस, सक्सेसफुल हो चुकी है या इसका क्या उपलब्धि रहा है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। खासकर बिहार से, बिहार में जो महिला का आरक्षण 50% दिया गया है उसमें वो आप देखेंगे, ठीक ना। तो ओवरऑल जो है ना पंचायती राज व्यवस्था को आप नहीं छोड़ेंगे, यहाँ से क्वेश्चन आपसे पूछेगा ही पूछे। और सेवेंटी फोर्थ संविधान संशोधन जो आपको नगर पालिका से रिलेटेड है वो भी आप एक बार पढ़ लेंगे, क्योंकि इस बार चुनाव होने वाला है बिहार में, कई बार उसमें साम-, अ, उसमें अभी, अ, मतलब कि चेंजेज हुआ है, ठीक ना, जो मेयर का चुनाव या उप मेयर का चुनाव चेंज हुआ तो वो आप उसको देख लेंगे, यहाँ से भी क्वेश्चन आपसे पूछने का चांस बनता है। उसके बाद जो है ना इसमें इलेक्शन, चुनाव का जो टॉपिक है, जैसे कि इलेक्शन कमीशन का क्या काम है, ठीक ना। उसके बाद बिहार और, अ, पूरे भारत में जो चुनाव की जो प्रोसेस या प्रक्रिया है वो क्या है, ठीक ना। उसका जितना भी चुनाव सुधार के बारे में जितना भी स्टेप हमारी सरकार ने ली है या पार्लियामेंट ने ली है या चुनाव आयोग के द्वारा जो लिया गया है या सुप्रीम कोर्ट ने चुनाव सुधार के बारे में क्या-क्या मतलब कि गाइडलाइन दिया, तो वो सारे चीज़ों को आप जो है ना अच्छे से करेंगे, ठीक ना। उसके बाद अदर कुछ कुछ टॉपिक जैसे कि गठबंधन की राजनीति कई बार एग्जाम में पूछ चुका है, फिर पॉलिटिकल पार्टी 65 में भी पूछा था कि छोटे छोटे पॉलिटिकल पार्टी क्या देश के लिए खतरा है, ऐसा क्वेश्चन पूछ देता है। उसके बाद जो हमारे देश की राजनीति में जिस तरह से क्रिमिनल बैकग्राउंड के जो लोगों का जो आना हो रहा है ये क्यों है, इसके, इसका क्या ड्रॉबैक है, ये पूछा सक-, जा सकता है। उसके बाद हमारे देश की राजनीति में क्या जाति या क्या धर्म की क्या भूमिका है, कास्ट का क्या रोल है या रिलीजन का क्या रोल, वो पूछा जा सकता है आपसे। उसके बाद जो हमारा जो देखिए आज़ादी के 75 साल अब होने हम मनाने जा रहे हैं, इस 75 साल में हमारे देश के डेमोक्रेटिक सिस्टम में क्या नया ट्रेंड आपको देखने को मिलता है, क्या नई प्रवृत्ति देखने को मिलता है, या 75 वर्षों में हमने क्या खोया, क्या पाया, क्या हमारी उपलब्धि रही, इससे आपसे क्वेश्चन जो है ना पूछा जा सकता है। उसके बाद प्रेशर ग्रुप, दबाव समूह जो होता है वो भी एक बार क्वेश्चन साठ से बासठ में पूछा था। करप्शन से क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है, आपको सामने सब दिख रहा होगा स्क्रीन पे। तो आप ये जो है ना मोस्ट इंपॉर्टेंट जो 10 मैं टॉपिक बनाया हूँ, अगर आप इसको सही ढंग से कर लेंगे, अगर नोट्स बना लेंगे अच्छे से, इसका अच्छे से हर एक प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन आंसर कर लेंगे, तो हमको नहीं लगता है कि आपका इससे क्वेश्चन जो है छूटने वाला है। उसके बाद ये टॉपिक हो गया, ठीक ना। अब इसके लिए हम क्या सोर्स यूज करें, क्या रिसोर्स यूज करें। देखिए सबसे पहली बात आपको सामने दिख रहा होगा लक्ष्मीकांत बुक, ये समझिए कि पॉलिटी के लिए यही पढ़ना है आपको, इसके अलावा पॉलिटी का बुक आपके पास होना ही होना चाहिए। और जितना टॉपिक मैं बोला अभी आपको स्क्रीन पे दिखाया, इन सारे टॉपिक को, indian polity के टॉपिक को आप लक्ष्मीकांत से चुन चुन के पढ़ेंगे, उसका नोट्स बनाएंगे, या नहीं तो जो मेरा वीडियो आएगा उससे आप करेंगे, ठीक ना। तो पहला बुक आपके पास क्या होना चाहिए, लक्ष्मीकांत का बुक होना चाहिए। दूसरा आपको आपके पास केबीसी नैनो जो मेंस का आता है, मैं पहले भी, अ, हिस्ट्री में भी खरीदने वाला हूँ, आप वो ले रख सकते हैं। दूसरा केबीसी नैनो का ही प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बैंक, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बैंक से आपके लगभग हर एक प्रॉब्लम दूर हो जाएगा। तो आपके पास केबीसी नैनो मेंस का बुक होना चाहिए और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बैंक आपको सामने दिख रहा होगा, ये आपके पास बुक होना चाहिए। उसके बाद चौथा जो आपका रिसोर्स होना चाहिए वो होना चाहिए दिल्ली में जो विजन आईएएस है उसका जो 365 दिन का जो मेंस का जो मैगजीन आता है एक ही साथ कंपाइल किया हुआ, आप उसको जरूर खरीदेंगे। आ, नहीं तो आपको उनके साइट पे मिल जाएगा उनका पीडीएफ, लगभग वही 100 या 150 पेज का उनका पीडीएफ होता है। पिछले एक साल दो साल का जो भी indian polity में जो भी लेटेस्ट चीज़ें होता है उसमें काफ़ी अच्छे से दिया रहता है। या नहीं तो हमारे टेलीग्राम चैनल पर मैं उसका वो पीडीएफ में सेंड कर दूंगा, मेरे पास है, तो आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो 365 जो विजन आईएएस का जो मेंस के लिए आता है, पीटी का नहीं, मैं मेंस की बात कर रहा हूँ, मेंस का जो 365 आता है वो आप जरूर रखें। और उससे क्या होगा, आपको जितना भी करंट जो चीज़ें आया है, चाहे कोई भी टॉपिक हो पॉलिटी का, उसमें काफ़ी अच्छे से दिया है, आपको सामने उसका पेज दिख रहा होगा, आप वो लेंगे।
और चौथा जो अगर पांचवा अगर आपको किसी का क्लास नोट्स अगर पढ़ना indian polity में बिहार के लिए, तो या तो आप सी एम ई पटना में जो संजय सर जो पढ़ाते हैं उनका क्लास नोट्स उनके कोचिंग का, या नहीं तो आस्था आई ए एस के जो कोचिंग का क्लास नोट्स आप यूज कर सकते हैं। अगर मिलेगा तो मैं टेलीग्राम में उसका शेयर कर दूंगा नोट्स का। तो आप ये दो कोचिंग में किसी एक का नोट्स जो है रख सकते हैं। मेरे अगर जब मिले तो सी एम ई पटना वाले का हमको अच्छा लगा, ठीक ना, उनका भी पॉलिटी का नोट्स काफ़ी अच्छा होता है, ठीक है, काफ़ी अच्छे टीचर हैं, उनका आपको नोट्स पढ़ना चाहिए। अगर आपको पढ़ने की इच्छा है तो आप उनका ले सकते हैं, ठीक ना। तो ये आप सोर्स या बुक यूज करेंगे, ठीक ना। उसके बाद देखिए पॉलिटी के सेक्शन में अच्छा नंबर लाने का सबसे पहला तो देखिए आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, पहला खुद का आप क्या करें, शॉर्ट नोट्स बनावें, या नहीं तो जो हम वीडियो में पढ़ाएंगे उसका नोट्स बनाइए। उसके बाद क्या करें कि डेली एक क्वेश्चन लिखें। बिना देखिए बीपीएससी मेंस या बीपीएससी क्रैक करने का बस एक ही फार्मूला है, डेली आंसर राइटिंग। आधा घंटा कीजिए, कुछ भी लिखते रहिए, ठीक ना, लिखने से आपको जो है एग्जाम एक क्रैक होगा। तीसरा आप काम क्या है, जो भी नोट्स बनाए उसको सुबह शाम मल्टीपल टाइम्स रिवाइज करें, क्योंकि पॉलिटी के सेक्शन कुछ आर्टिकल्स भी हमको मतलब याद करना पड़ जाए या कुछ लेटेस्ट चीज़ें हमको याद करना याद रहेगा तो ना आप लिखेंगे, तो मल्टीपल टाइम्स रिवाइज करें। और चौथा काम क्या करें कि आंसर में करंट चीज़ों को जरूर ऐड करें। जैसे अभी नीति अगर पूछेगा नीति आयोग किस तरह से संघवाद को बढ़ाने में भूमिका निभा रहा है, तो अभी आ, आज का जो मीटिंग हो रहा है नीति आयोग का जो हुआ है उसका आप करंट जोड़िए डेटा को, ठीक ना। या फंडामेंटल राइट में कोई नया अगर जो चीज़ आए तो उसको ऐड कीजिए। तो कई सारे डीपीएसपी में कुछ नया अगर लेटेस्ट कुछ आए तो उसको जोड़िए। तो आप पॉलिटी में आपको करंट डेटा जोड़ना ही पड़ेगा। अगर किसी पॉलिटिकल पार्टी को फंड आए आपको लेटेस्ट डेटा जोड़िए। चुनाव सुधार में अगर कोई क्वेश्चन पूछेगा तो आपको लेटेस्ट, अभी आपको पता है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जो है ना, जो वोटर लिस्ट को जो है ना आधार से लिंक कर रहा है, तो इसको आप करंट में जोड़िए, क्योंकि ये चुनाव सुधार का ये बहुत बड़ा मतलब स्टेप है, ठीक है ना। तो ऐसे करके आप चीज़ों को करंट पे आप हर एक आंसर जो रेट करेंगे, खास करके आर्टिकल भी लिख सकते हैं। कई सारे बड़े बड़े जो हमारे देश के जो विद्वान जो पॉलिटिक और जानकार हैं उनका जो कोई स्टेटमेंट हो, या खासकर बी आर अंबेडकर का या और भी जो संविधान सभा में जितने भी मेंबर थे उनका अगर कोई स्टेटमेंट अगर आपको याद है तो उसको लिखिए आंसर, तो आपका आंसर काफ़ी क्या होगा, बेहतर होगा। तो ये था पूरा का पूरा आपका indian polity और बिहार के पुरुष आप कैसे करें, क्या इसका टॉपिक है, क्या इसका क्वेश्चन पैटर्न है, क्या सिलेबस है, मैं डिस्कस कर दिया। अब देखिए मैं इसमें क्या करूँगा, कल से जो है ना मेरा कोशिश करूँगा वीडियो आए डेली, ठीक ना, जिसमें मैं पहला प्रिम्बल या प्रस्तावना शुरू करूँगा, उसका जितना भी मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है वो बताऊँगा। फिर मैं पीडीएफ नोट्स भी आप लोग को प्रोवाइड करूंगा, वीडियो तो आएगा ही, फिर नोट्स आएगा, फिर उसका मेंस का आंसर राइटिंग भी टेलीग्राम और व्हाट्सअप दोनों पे पैरेलल चलेगा। खास करके जिनका ऑडिटर का मेंस है, जिनका सीडीपीओ को मेंस, जिनका लगता है कि मेरा स्कोर काफ़ी अच्छा है सीडीपीओ के एग्जाम में, तो वो हम फिर जुड़े हैं, उनके लिए मैं अलग से मतलब आंसर राइटिंग प्रोग्राम चलाऊंगा, तो आप उनसे जुड़ेंगे तो आपको काफ़ी फ़ायदा होगा, ठीक ना। तो आगे मेरा वीडियो आते रहेगा, जिस जिस तरह से आपको पता है कि मैंने हिस्ट्री का पूरा अच्छे से कवर करा है, उसी तरह से मेरा indian polity का भी अच्छे से वीडियो आएगा, एक एक टॉपिक का आएगा और हर एक टॉपिक का मैं आंसर राइटिंग भी कराऊंगा, तो आप उस उसको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद जब पॉलिटिक्स खत्म होगा तब मैं आपका ज्योग्राफी, फिर इकोनॉमिक्स, फिर साइंस, टेक, ऐसे करके मैं कम, जैसे कि मैं आप लोग को बोला हूँ कि मैं जीएस मेंस का कंप्लीट मैं यहाँ पे कराऊंगा, इसी चैनल पे कराऊँगा, तो वो तो होगा तो होगा, ठीक ना। अभी हिस्ट्री हो चुका है, ठीक ना, अभी जीएस पेपर सेकंड मेरा फोकस रहेगा। उसके बाद कुछ कुछ हमको एलएसडब्ल्यू है या ज्योग्राफी है, हिस्ट्री का जो ऑप्शन उसका भी कुछ कुछ करना है, ठीक है। तो अभी समय थोड़ा सा कमी होता है, तो समय के साथ सब कुछ होगा, ठीक ना। पीटीवी का मेरा कैसा वीडियो लूसेंट बेस्ड आ रहा है और भी कुछ वीडियो आ रहा है मेरा, ठीक ना। फिर करंट का भी आएगा और फिर मैं कोशिश कर रहा हूँ करंट मेंस के लिए भी वीडियो मेरा लगातार आवे। और सबसे बड़ी बात देखिए, आप लोग को क्या करना है कि जो मैं टेलीग्राम चैनल पे जो पेपर कटिंग सेंड करता हूँ उसको आप जरूर फॉलो कीजिए। और आपको मैं दिखाऊंगा जब सिक्सटी सेवन जब मेंस एग्जाम होगा ना, तो मैं प्रूव करूँगा, देखो देखिए यहीं से क्वेश्चन आ रहा है और आएगा वहीं से, इसलिए डेली आप उसको जरूर पढ़ें, उसका हो सके तो क्वेश्चन आंसर करके दिखाएं। कई सारे ऐसी ऐसे स्टूडेंट हैं जो हमको डेली आंसर राइटिंग जो पर्सनली करते हैं, भेजते हैं लिख के पेपर कटिंग का, तो आप भी कर सकते हैं, भेजिए, हम कॉपी आपका चेक कर देंगे, ठीक ना। तो ऐसे करते रहें। इस पूरे सफ़र में पीटी मेंस के सफ़र में मैं आपके साथ हूँ, जहाँ तक हमसे बनेगा मैं करूँगा, ठीक ना। बाकी देखिए सबसे बड़ी बात है कि मेंस में आपको आंसर राइटिंग करना पड़ेगा, और चूँकि मेरे पास अच्छा खासा एक्सपीरियंस है तो मैं आपके साथ अपने एक्सपीरियंस को ही शेयर कर रहा हूँ। कैसे।